Hello everyone, Brain Bloomer पर आप सभी का स्वागत। क्योंकि आज हम एक ऐसे टॉपिक पर बात करने वाले हैं जिससे आप सभी रिलेट कर सकेंगे, इसलिए पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और उन सभी से शेयर भी करें जिनके लिए आपको लगता है कि उन्हें भी ऐसी परिस्थिति का सामना करना पड़ता है। हम आज चर्चा करने वाले हैं ncert की क्लास 7 के लिए प्रिस्क्राइब्ड बुक honeycomb से पोएम chivvy, जिसे लिखा है michaelrosen ने और जिसकी शुरुआत में ही माइकल एक घटना का वर्णन करते हैं। जब वो 5 साल के थे, उनकी माँ उन्हें पास ही के एक स्कूल में एडमिशन के लिए ले गई, जहाँ टीचर ने उनसे पूछा कि माइकल, आपको आपकी माँ घर पर क्या कहकर पुकारती हैं? तो उनका जवाब था माइकल डोंट। यानी माइकल की माँ उन्हें हर वक्त कुछ ना कुछ करने को कहती थी या कुछ ना कुछ ना करने को कहती थी। यदि आप डिक्शनरी में chivvy शब्द का अर्थ देखें तो पाएंगे कि chivvy का अर्थ होता है हर वक्त किसी को कुछ ना कुछ करते रहने को कहना, वो भी बेहद अनोइंग या खींच भरे तरीके से। तो पोएम का फर्स्ट स्टैंजा कहता है, Grown up say things like speak up, don't talk with your mouth full, don't stare, don't point, don't pick your nose. अर्थात बड़े लोग बच्चों को हमेशा कोई ना कोई हिदायत देते रहते हैं कि कुछ तो बोलो, मुंह में खाना हो तो मत बोलो, ऐसे घूरो मत, उंगली दिखाकर बात मत करो, नाक में उंगली मत डालो। सेकेंड स्टैंजा में कवि कहते हैं, Sit up, say please, less noise, shut the door behind you, don't drag your feet, haven't you got a hanky, take your hands out of your pockets. यानी इंस्ट्रक्शंस की लिस्ट काफ़ी लंबी है, जैसे ठीक से बैठो, प्लीज़ बोलो, शोर कम करो, दरवाज़ा बंद करो, पैर घसीट कर मत चलो, क्या तुम्हारे पास रुमाल नहीं है, जेब से हाथ बाहर निकालो। थर्ड स्टैंजा में कवि कहते हैं, Pull your socks up, stand up straight, say thank you, don't interrupt, no one thinks you are funny, take your elbows off the table, can't you make your own mind up about anything? अर्थात मोज़े ऊपर करो, सीधे खड़े हो, थैंक यू कहो, बीच में बात मत काटो, किसी को तुम्हारी बात पर हंसी नहीं आ रही, टेबल से अपनी कोहनी हटाओ, वगैरह वगैरह। लेकिन पोएम की आखिरी दो पंक्तियों में कवि व्यंग करते हुए अपनी ये बात रखना बिल्कुल भी नहीं भूलते कि बचपन से बड़े होने तक हर बात दूसरों के इशारों पर करने वाले ये बच्चे जब बड़े होते हैं तो उनसे ये क्यों कहा जाता है कि क्या तुम खुद अपने लिए फैसले नहीं ले सकते, क्या तुम्हें अपने दिमाग से काम करना नहीं आता। यानी कवि कहना चाहते हैं कि बच्चों के लिए हर फैसले लेने वाले माँ-बाप उन्हें नाक करते करते ये कैसे भूल जाते हैं कि आगे चलकर इन्हीं बच्चों को अपनी ज़िंदगी के लिए फ़ैसले खुद ही लेने होंगे। मैसेज देने वाली ये पोएम आपको कैसी लगी, कमेंट करके ज़रूर बताएं। Hope you like the video. Keep learning and have fun. Thanks for watching.